नमस्कार दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Motorola G54 के बारे में जो काफी तगड़ी स्फेसिफिकेशन से लेगे आता है आज कल मार्कीट 15-20,000 के फॉनों से खचागच भरी हुई है लेकिन उनमें क्या होता है किसी में बैटरी अच्छे थे तो किसी में पिरोसार अच्छा है और किसी में पिरोसार अच्छा है तो उसका कैमरा अच्छा नहीं है लेकिन ये फोन सारी चीज़े बैस्ट लेकर आता है तो हाथ में पकटने में काफी compatible लगता है जिससे phone की look भी काफी तकड़ी लगती है phone के side में आपको port send button मिल जाते हैं जिसमें आपको power button और volume button मिलते है power button में आपको fingerprint sensor मिलता है phone के नीचे आपको audio jack, microphone, type C, port और speaker grill मिल जाती है उपर की तरफ dual me atmos का support मिलता है इस phone में dual speaker मिलते हैं जिससे की movie या content देखने में काफी ज़्यादा मज़ा आने वाला है और phone की volume काफी loud और काफी clear आती है इस phone में आपको 6.5 inches की IPS LCD display मिलती है जो 128 Hz refresh rate को support करती है इस display में आपको 560 nits brightness मिलती है जो थोड़ी सी कम लगती है मुझे लेकिन फिर भी brightness इसकी ठीक ठाक मिलती है आपको phone के अंदर आपको काफी बड़ी battery मिल जाती है इसके अंदर आपको 6000 mAh की battery मिलती है जो आपके 1.5 से 2 दिन अराम से निकाल देगी वैसे इतनी बड़ी battery होने के बाद भी phone काफी light weight लगता है और phone के साथ आपको 33 watt का charger मिलता है जो आपके phone को 1.5 से 2 घंटे में full charge कर देगा थोड़ा ज्यादा टाइम लेगा लेकिन आपकी battery 1.5 से 2 दिन चल जाएगी phone की performance की बात करते है phone के अंदर आपको MediaTek Diamond City 7-0, 2-0 प्रोचेसर मिलता है जो इस price range के हिसाब से काफी तगड़ा प्रोचेसर है या आपके normal touch तो complete कर देगा लेकिन आप इससे gaming भी अच्छी खासी कर सकते हो और इतनी बड़ी battery के साथ आप पूरे एक से डेटे दिन gaming अराम से कर सकते हो इस phone के अंदर आपको 50MP का OIS camera मिलता है जो कि इस price point पे नहीं मिलता और selfie camera आपको 16MP के मिलता है लेकिन normal photograph के लिए तो इतनी खास कुछ details नहीं आती ये camera ठीक ठाक है phone की look और design तो काफी तगड़ा लगता है अगर आपको वीडियो पसंद आज तो वीडियो को like करना और चैनल को subscribe कर देना अगर आपको phone के बारे में कोई चीज पूछेने तो आप मुझे comment कर सकते हो मिलते है next वीडियो में